कि आप जो ए बाला जी के पास आओ सच्की सिर्दासे पूर्ण सिर्दासे और यहां के नियम है उनका पलन करो निश्चत रूप से दुनिया कोई ताकत नहीं है आपका काम होगा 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 जिस तरह से यहां पर जो है बुरी आत्माओं का साय रहता हो ठीक होता है क्या है इसकी हकीकत इसकी हकीकत जहीं है कि ना ऐसा कोई कर पाया है भी तक और ना हुआ है एक साथ हजारों लाकों के मतलब उप्री चक्कर सब्दूर हो जाते हैं डोब उल्टिष और साथना राया कहां से आई हैं यहां अधिकम गड़ से अचछा करते हैँ जब आप यहां पर आती रहते हैं ठीके आने के वारें सोचती है तो क्या चलता है मनमी किसला अध्य के प्राद्धा यहां पर रहता है बाला जी कि प्रती बालय Options निया है नहीं और ये जान लिजे इस वक्त मैं हूँ बागेश्वर धाम में बागेश्वर धाम के प्रांगण में और आप ये देख सकते हैं ये जो है वही जगा है जहां पर भगवान जी बैठते हैं पंडित धिरेन सास्त्री जी बैठते हैं और इधर देखिए ये है धाम का मुख द्व का और यह से जा करके आप दरसन वहां पर पा सकेगी की यहां पर लोग हां इंसे पूछते हैं किस तरह को शरद्धाओ है इनके अंदर कहां से आए हैं कि क्ला ऑफ? क्या किस तरह के शरद्धाओ राटथ हाँ यहां था उनकी कथा थी वहां पर महाराज जी का देखा कि बहुत सारे लोगों को बहुत सारा लाब मिला है काफी सारे की लोगों की समस्यां सुरज्टी है बीमारियां भी ठीक हो जाती है महाराज जी का कौन सी ऐसी बात है कौन सी ऐसा ऐसा वक्तव है जो आपको सब से जादा प्र पूर्णा इस्थल चलता है बताओ सभी जगे पानी की बोतल पूर्णा इस्थल भी हम आपको अलग से दिखाएंगे फिलहाल दर्सकों का खास्ता और सरद्धालूं का उनका मत क्या है इस जगे के प्रति वह जान लेते हैं हां बताई यह कि लोग यहां आते हैं उनकी मनुका पिछले तीन चार महीने से जोड़ेंगा मेरा नाम सब्सक्राइब कहां से हैं सब्सक्राइब क्या सोचकर यहां पर आएं अब मनुकामनाओं को लेके आएं जो हमारी कुछ मनुकामना है वह फूरी हो जाए ऐसा तबीयत उबियत खराब रहता है करते बाबाजी ठीक कर दे लोगों का विश्वास है लोगों को आराम मिलना है अच्छी बात है वगवान की हनुमाजी महराज की और बबबा जी महराज की सन्यासी जी बाबा की असी मानुकंपा है महराज की उपर लोगों को पूर्ण रूप से वह आराम मिलता है अच्छा दर्सन वर्सन आपने बाल आजाईए इधर पूछते हैं क्या नामे माता जी आपका कि मेरा नाम मुझी कहां से आई हैं नागोर जिला साइए जान लीजिए आपको बता दें कौन लड़के हैं यहाँ पर भीड इस वक्त अधी राथ होने वाली है और लगवग बारा बजने वाला है उसके बावजूद भी आप भीड देख सकते हैं इस तरह से सरद्धा वाव है लोगों के अंदर बागिश्च और धाम के बाला जी सरकार किस तरह का स्रद्धा भाव रहता है यहां पर आने के बाद मनों कमना पूरी होती है सभी की कि दो भी आते हैं हम भी आये है पहली बार है या इससे पहले तीसरी बार या क्या नाम है आपका साधना राय कहां से आई हैं पीकाम गड से अच्छा क्या जेते हैं people आप यहां सोचती है क्या चलता है मन में किसके प्रतित शर्दधा सब04 जादा करे अ miss кто vi मैन बढम कब से भाला जी को मतलब हैं यहां पेर पूजा इर्चना कर रहें बाला जी छब से हमारे हम घुरुजी कथा करने के लिए गयते तब से उनने बताया तो जब इसे आने लगे तो मन लग गया और आते रहते हैं और एक च्छा भी पूरी होती है कहा जाता है कि जिसके उपर बुरी आत्माओं का साया होता है उनका भी कल्याण होता है यहां आने के बाद क्या है लेए तो नहीं है्या जानकारी वूत प्री था व्शलिड नहीं सब कुछ अच्छा था लेकं जब से आये तो और अच्छा होने लगा वैसे कोई ऐसा नहीं है कोई ढला के अपने अच्छा से आते हैं तो खुशी के साथ। और मन भी वोलता है कि और जाएं ऐसा लगता है और आने से धर बहुत अच्छा भी लगता है। आपने पूजा ब गयरा वहां पर कर लिए दरसन लोग ने दर्सन के लिए जा रहे हैं अभी आए है हम निजान लिजे दर्स को आपको बता दें कुछ लोग अभीर आ रहे हैं कुछ लोग पहले से ही आए नो तीन दिन पहले से चा 먹 में आपका सुबनाम वच्ण करोच ma विश्व में कोई शक्ति नहीं और यहां आने से अद्वुद अनुभूती प्राप्त होती है लोगवाग महाराज जी से मिल पाएं या न मिल पाएं लेकिन बालाज जी के पास आएं तो मेरे समझ में क्या होता है कि वहाव होता है जिस सिर्दास से उस भाव से आओगे कैसे स संसार में हर प्रतिक चीज का एक भाव होता है तो उसमें क्या है कि भाव बिना मिलता नहीं दुनिया का कोई सामान और भाव बिना कैसे मिलें भावतारन भगवान तो आपकी जैसी सिर्दा होगी ऑटोमेटिक होता है जो लोग देख रहे हैं ठीक है उनको क्या सलाह देंग से पूर्ण सुर्दासे और जो यहां की नियम है उनका पालन करो निश्चित रूप से दुनिया कोई टाकत नहीं है आपका काम होगा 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 जो बहुत और जो चाहोगे वह मिलेगा आटोमेटिक कब से आप यहां पर आते हैं आ रहा हैं करीब देर दो वर्स हो गए है आते हैं आते हैं साल में दर्सन करने करो हैं चाहे जब आता हूं आठ दिन में आ जाओ पन्हां जायों परिवार के साथ आते हैं कि लोगों से सब से उनकी जान सके क्या नामें आपका कहा है कोई साथ है इस तरह से नहां पर जो है बुरी आत्माओं का साही रहता है ओ ठीक कि यहां पर लाइन लगी हुई है बस बाबा जी का जो है पंडित धीरेन महराज जी का दर्सन पाने के लिए और उनका प्रवचन सुनने के लिए यह सब भीड है इकठा हुई है लेकिन हाँ जो है जो यहां पर आता है तो कोशिस उसकी पूरी रहती है कि करते हैं प्रवचन भी सुन ले साथ ही साथ जो है दर्सन भी कर ले दर्सन करता है फिर उसके बाद प्रवचन भी सुनता है यहां पर इस तरह से सिस्टम है अगर आप को आना है तो आपको भी जो है कुछ इसी तरह से जैसे लोग कर रहे हैं जैसे नियम कानून का यहाँ पर फालू करते हैं उसी तरीके से करना होगा बहुत बहुत धन्यवाद